समय कितना महत्यपूर है या बात सब जानते हैं लेकिन कुछ लोग इस बात को समझते हैं लेकिन फिर भी वे अपने कीमती समय बरबाद करते हैं लेकिन जो लोग अपने जिंदिगी का कीमती समय बर्बाद नहीं करते हैं वोई लोग अपने जिंदिगी में सफलता हो पाते हैं तो आज हम बात कर रहे हैं समय बक्त अच्छा हो तो पराय भी अपने बन जाते हैं और बक्त पुरा हो तो अपने भी पराय हो जाते हैं समय से पैसे को पाया जा सकता है लेकिन पैसे से समय को पाया नहीं जा सकता है बक्त की या खासियत होती है की या जैसे भी हो बीत जाती है जब समय की मारी पड़ती है तो कई गरीब बन जाता है तो कोई अमीर बन जाता है बक्त बर्बाद करने वाले या भूल जाते हैं बक्त जब बर्बाद करने पर आता है तो पूरा बर्बाद कर देते हैं समय धीरे धीरे ही सही लेकिन बदल जाता है समय कहता है मैं दोबारा नहीं आऊंगा कोन जानता है कि मैं तुम्हें हसाऊंगा या रुलाऊंगा चीना है तो इस पल को ही जी लो क्यूंकि मैं इस पल को आगे पल तक नहीं रोख पाऊंगा बक्त भी बड़ा अच्छा खेल दिखाता है कभी हसाता है कभी रुलाता है किस्मत को तो युही बदनाम किया है दुनिया में असली खेल तो बक्त दिखाता है किसी एक पल को खास समझने से अच्छा है अपने पूरे समय को खास बनाने की कोशिस करो बच्चपन में देखना अच्छा बक्त लगता था जिन्दिगी कितना प्यारी है फिर बुरे बक्त ने बताया या तो जिन्दिगी का एक ही परलू था दूसरा परलू देखना अभी वाकी है बक्त बक्त की बात है कभी हसाता है कभी रुलाता है कभी जगाता है कभी सुलाता है एक यही तो है गरीवी की बादसा और बादसा की गरीवी बन जाता है दूसरों को बुरे बक्त पर हसाने वाले बक्त जब भी सिकायत करता है हर दिसा से बार करता है बक्त ने ही तो सिखाया है कौन अपना है और कौन पराया है या बताया है खाने की कदर ना करने वाले लोग को खाने की अहमियत क्या होती है या सिखाया है बक्त नहीं बदलता अपनों की वज़े से अपने ही बदल जाते हैं बक्त की वज़े से बक्त से लड़कर जो अपने तकदीर बदलता है वही इंसान अपने किसमत सवार लेता है बक्त भी उसी को राजा मानता है जो कल पर नहीं अपने आज पर विश्वास करता है बक्त भी बड़ा अजीब है जब बदलने पर आता है तो जरा भी बक्त नहीं देता ना तो समहलने का और ना ही सुधरने का कोशिस करते हैं लोग बक्त के साथ चलने की लेकिन बक्त के साथ चले वही पाते हैं जिसका बक्त बदलने वाला होता है जिन्देगी में जो भी हासिल करना चाते हो उसे बक्त रहते हासिल कर लो क्योंकि जिन्देगी की मुखा बहुत कम और धोका बहुत ज़ादा होती है अच्छे बक्त के उजाले में जो चमक रहती है मोतियों की तरह बुरे बक्त की रात में वही नजर आए कोईले की तरह बुरे बक्त में जो साथ दे वही तो सचे अपने होते है वही तो होते हैं जो दिल से आपको प्यार करते हैं कभी उसका हाथ और कभी उसका साथ छोड़ा नहीं जिन्हें आपको कभी अकेले छोड़ा नहीं शमय बहुत बड़ा सोदागर है हमें कामियामी तभी देता है जब हमसे हमारा बहुत सारा वक्त ले लेता है बदल जाओ वक्त के साथ या वक्त बदलना सिखा ले किस्मत को मत कोसो हर हाल में चलना सिखा ले इनसान को अलाराम जगाए या ना जगाए जिम्बनारी जरूर जगा लेती है समय जब सच के गवाई देता है तब जूट की कोई उकात नहीं होती सफलता समय कभी नहीं मिलता इसे हासिल करना पड़ता है सफलता नहीं होते ऐसे ही सब लोग हर समय हर पल सफलता की चिंगारी को अपने अंदर जलाना पड़ता है सही समय पर लिए गए कथिन फैसले अकसर जिन्देगी को आसान मना देती है समय गूंगा नहीं समय बस चुप रहता है बक्त पढ़ने पर सब कुछ बता देता है अच्छा समय पाने के लिए बुरे समय से लड़ना पड़ता है कभी घवण मत करना क्योंकि जब बक्त सुधरता है अच्छे अच्छों का घवण उतरता है अच्छे बक्त की एहमियत को सरी वही लोग समझ सकते हैं जिनोंने अपने जिन्देगी में बुरा बक्त देखा हो जो भी अपने समय का सही तरीके से इस्तिमाल करना नहीं सीखते वे जिन्देगी में कभी सफलता नहीं पाते अगर बुरा वक्त नहीं आये तो इनसान अपनो और बाराय का फर्क ही नहीं समझ पाता अच्छा वक्त हो तो इनसान अपने हैसियत से पहचाना जाता है और बुरा वक्त हो तो इनसान अपने ओकत से पहचाना जाता है अच्छा बक्त जितने यल्दी जिद्देगी से चला जाता है इंसान को पता ही नहीं चलता लेकिन बुरा बक्त जब जिद्देगी में आता है तब इंसान उसका एक एक पल गिता है रिष्टे वे नहीं होते जो बुरे बक्त में साथ छोड़ करके चले जाते हैं रिष्टे वे होते हैं जो हर हाल में साथ देना जाते हैं किस्मत वाले होते हैं वे लोग जिसके बुरे मक्त में साथ देने वाले अपने मिलते हैं अच्छे मक्त में साथ देने वाले जब बुरे मक्त में या कहें कि हमारे पास मक्त नहीं है वे ये भूल चाते हैं कि जिस तरह बुरा बक्त आया है उसी तरह अच्छा बक्त भी आएगा बक्त कितना कीम्ती होता है या बात सफलता लोग ही बता सकते है जिनको पैसे से जादा बक्त की जवरत होती है बक्त भी उसी को बातसा बनाता है जो बक्त का सही तरीके से इस्तिवाल करना जाते है समय बहुत तेज है सहाव कट जाता है लेकिन सब कुछ कटने के बाद बक्त धीरे जरूर चलता है लेकिन रुकता किसी के लिए नहीं समय सब को मिलता है जीवन बदलने के लिए पर जीवन दुबारा नहीं मिलता समय बदलने के लिए खोए हुए समय दुबारा पाया नहीं जा सकता समय सबसे किंती चीज है जिसे मनुस ऐसे ही खर्चा कर देता है एक मिड़िट देर से आने से में तरतीन घंटे चल्दी आना कभी हार मत मानो जीवन में आप चाहे कुछ भी करें कठिन समय हमेशा आता है उस शमय के मध्य से आगे मढ़ें और अपने अंतिव लच को बढ़ाये रखने में छमता हो कठिन समय में ही आप असली रंग और व्यक्ति देखते है संत जल में जहाज का पईया तो कई भी उठ सकता है लेकिन जब संत जल ना हो तो या इतना आसान नहीं होता आपके वाल अच्छे समय का आनग नहीं ले सकते आपको कठिन समय में भी संत होना होगा हमें उम्मीद है कि आपको यह पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया है तो सेर जरूर करे